जहाँ डेवलपमेंट की बात हो और इंफ्रास्ट्रक्चर की बात ना हो, यह तो हो ही नहीं सकता। भारत 2050 में कैसा दिखेगा, इसके बारे में जानने के लिए हमें हाल ही में हुए नए डेवलपमेंट और आने वाले समय में होने वाले डेवलपमेंट पे ध्यान देना होगा। आइए जानते हैं कुछ ऐसी बड़े-बड़े डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो भारत में होंगे और उनसे भारत पर क्या इफेक्ट रहेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब इमारतें, जिसमें हम सब वातावरण आपदाओं से बचने के लिए या तो एक इसी जगह जहां पर हम हमारा काम आसानी से कर सके, वह होता है इंफ्रास्ट्रक्चर। आइए देखते हैं कुछ आधारभूत इंफ्रास्ट्रक्चर जो इंसान की जीवन प्रक्रिया को आसानी से कर देगी। अब हम बात करने वाले हैं DMIC project के बारे में। DMIC means Delhi Mumbai industrial corridor. इस प्रोजेक्ट के निर्माण की नींव इंडिया के कैपिटल राजधानी दिल्ली और उसके फाइनेंशियल हब मुंबई के बीच रखी गई है। इस प्रोजेक्ट की पहली पहल 2006 में एक एमओयू के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ जापान के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। यह एक दुनिया का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनने वाला है, जिसकी अनुमानित खर्च यूएस नब्बे बिलियन डॉलर आंकी गई है। इसकी प्लानिंग कुछ इस तरह से होगी, जिसमें हाई टेक इंडस्ट्रियल जोन के साथ देश के कुल छह राज्य आएंगे, जिसमें दिल्ली एक नेशनल कैपिटल रहेगा और छह राज्य अलग से रहेंगे। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के इंदौर से होकर जाएगी। यह प्रोजेक्ट कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, इसका सीधा साधा प्रूफ आपको बताऊं तो इंडिया और जापान के साथ जो एग्रीमेंट में फंड मिला है वो कुछ 1000 करोड़ इंडियन रुपए थे, जो कि यूएसडी 140.2 होता है, जिसमें जापान और इंडिया गवर्नमेंट समान प्रतिशत भाग दे रहे हैं। आइए जानते हैं इस प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने के बाद इंडिया को क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा। कहा जा रहा है कि यह प्रोजेक्ट इंडिया में जॉब अपॉर्चुनिटी को दोगुना कर देगा, तीन गुना इंडस्ट्रियल प्रोसेस। सिर्फ पाँच साल के अंदर यह प्रोजेक्ट लगभग कुछ तीन मिलियन जॉब्स अपॉर्चुनिटी लाएगा, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन क्या उस समय तीन मिलियन जॉब्स होने के बावजूद भारत में जॉब संतुष्टि हो पाएगी? इसके बाद जो मजदूर काम है वो कुछ पचास मिलियन अपने शुरुआत समय में और ढाई सौ मिलियन आगे जहाँ जहाँ यह प्रोजेक्ट को लंबा किया जाएगा। ऐसा भी कहा जा रहा है कि भारत की मुख्य एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जैसे कि IIT, IIM, Birla institute of technology and science, Indian institute of information technology इसमें शामिल रहेंगे।
इस प्रोजेक्ट की कुछ बात यह है कि यह भारत का सबसे पहला एक ऐसा कूलिंग सिस्टम वाला प्रोजेक्ट होगा जो एक स्मार्ट टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से पूरे सिटी का तापमान संतुलित रखेगा। यह प्रोजेक्ट निन्यानवे point nine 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 percent power पर रिलायबल रहेगा। मुझे लगता है यह वीडियो आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में ज़्यादा बेहतरीन तरीके से बताएगा।